Hello everyone, welcome to Last Hope. मेरा नाम है navinshukla और इस Video में मैं बात करने जा रहा हूँ क्लास Trilobites के बारे में। बट बिफोर स्टार्ट मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। अगर आप इस Video की PDF चाहते हैं तो हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से ले सकते हैं। telegram की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। Let's start. Class trilobite. Class trilobite जो है वो फाइलम आर्थ्रोपोडा के अंडर में आता है। अब फाइलम आर्थ्रोपोडा क्या होता है, तो क्लास फाइलम समझने के लिए हमको पहले हायरार्की देखना होगा। तो हायरार्की देखने में किंगडम, फिर फाइलम, फिर क्लास, फिर ऑर्डर, फिर फैमिली, फिर जीनस, फिर स्पीसीज एंड एट लास्ट एक इंडिविजुअल आता है। ठीक, तो ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल स्पीसीज बनाते हैं, group of species genus, group of genus family, likewise. तो हम किसकी बात कर रहे हैं, क्लास Trilobites की बात कर रहे हैं। जो क्लास Trilobites है वो फाइलम आर्थ्रोपोडा के अंडर में आता है। तो आर्थ्रोपोडा है वो दो ग्रीस वर्ड से बना हुआ है, आर्थो और पोडा। आर्थो का मीनिंग होता है ज्वाइंटेड और पोडा मीन्स होता है फुट। मीन्स ऐसे एनिमल्स जिनका फुट जो होता है वो ज्वाइंटेड होता है उन्हें हम क्या कहते हैं, आर्थ्रोपोडा कहते हैं। जैसे कि आप मॉस्किटो देखिए, कॉकरोच देखिए, दोनों के कैसे होते हैं, ज्वाइंटेड लेग्स होते हैं ना। तो ये किस फाइलम के अंडर में आएंगे, तो ये आर्थ्रोपोडा फाइलम के अंडर में आएंगे। तो सिमिलरली जो Trilobites है वो भी फाइलम आर्थ्रोपोडा के अंडर में आता है। तो class Trilobites include extinct form. ये जो है फॉर्म Trilobites वो क्या हो गया, एक्सटिंक्ट हो गया है। ये बेंथोनिक एनिमल्स थे। अब ये देखिए उसका पिक्चर है Trilobites का। ये है आपको वेंट्रल व्यू और ये है डॉर्सल व्यू। ठीक, Trilobites इसका नाम क्यों है, ट्राइलोब्स, ये तीन लोब्स होता है इसीलिए इसको Trilobites बोला गया। तो तीन लोब्स कैसे हो गया, तो आप लिटरली देखिए या हॉरिजॉन्टली देखिए, जैसे आपको देखना है ना देखिएगा तो आपको इस तीन ही पार्ट में बटा हुआ दिखेगा। जैसे कि सपोज हम ऐसे देखेंगे तो देखिए ये तीन पोर्शन हो रहा है, तो नीचे वाला पोर्शन पिजीडियम, बीच में थॉरेक्स, ऊपर में सेफेलॉन। अगर अप टू डाउन देखें तो ये देखिए लेटरली अगर हम देखें तो ये है, तो लेटरली भी देखें तो ये है मिडिल पोर्शंस और ये जो है लेटरल पोर्शन, साइड वाला पोर्शन है। तो इस टाइप से इसकी डिवीज़न होती है। अब इसकी मॉर्फोलॉजी देखते हैं। तो मॉर्फोलॉजी देखें तो सेंट्रल पोर्शन है ग्लेबेला, ये है ग्लेबुलर फरोज, ये है आई, ये है फेशियल सूचर्स। ठीक, और एज ए होल सेफेलॉन बोलते हैं। तो head is made up of five to seven segment. Head जो है इसका जो सेफेलॉन है वो पाँच से सात सेगमेंट से बना हुआ होता है और ये सेगमेंट जो होते हैं आपस में फ्यूज्ड होते हैं, मीन्स आपस में ज्वाइंटेड होते हैं। The cephalon is distinguished into median and two lateral portions. जो सेफेलॉन है वो एक मीडियन पोर्शंस और दो लेटरल पोर्शंस में डिवाइडेड होता है। ये जो साइड वाला पोर्शन है वो लेटरल पोर्शन है।
तो लेटरल पोर्शन है, इसे हम लोग जनरली चिक कहते हैं। चिक भी दो टाइप की होती है, एक फिक्स चिक होती है और दूसरी क्या होती है, फ्री चिक। तो फिक्स चिक और फ्री चिक दिखाता हूँ आपको। ये, ये जो है फेशियल सूचर, इसके इधर वाला जो पोर्शन है ये है फ्री चिक और इधर वाला जो पोर्शन है this is fix चिक। ये फिक्स चिक हो गई और ये हो गई फ्री चिक। फ्री चिक को हम बोलते हैं लेब्रिजीना और फिक्स चिक को कहते हैं हम फिक्सीजीना। ठीक। The glabella is composed of three lobes. The glabellar lobes is separated by transverse or oblique furrows known as glabellar furrows. ये फ्लैगुलर फरोज लिखा हुआ है, ग्लेबुलर फरोज है। क्या कह रहा है कि ग्लेबला और जो चिक है वो ग्लेबुलर फरोज की मदद से डिस्टिंग्विश होते हैं, एक दूसरे से अलग जाते हैं। इन सम Trilobites, कुछ Trilobites में ग्लेबला और फिक्स चिक आपस में फ्यूज्ड होते हैं, उनको हम क्रेनेडियम कहेंगे। और थोरेक्स जो है वो डिवाइडेड होता है from cephalons with the help of occipital furrows या ऑसिपिटल नेक। तो ये जो थोरेक्स है और ये सेफेलॉन है वो ओसिपिटल फरोज की मदद से डिफ्रेंशिएट होते हैं, अलग हो जाते हैं। और ये जो पोर्शन है इसको हम कहते हैं जीनल एंगल। ठीक। नेक्स्ट है shape of facial suture. Shape कैसा कैसा है, तो शेप भी बहुत सारा टाइप के हो गए, जैसे प्रोटोपेरियन, हाइपोपेरियन, प्रोपेरियन, ओपिस्टोपेरियन, गैनोटोपेरियन। तो ये कब कैसे हुआ, तो पहला है प्रोटोपेरियन। प्रोटोपेरियन क्या था कि जिसमें जो फेशियल सूचर है वो आपको इधर जो कॉर्नर है सेफेलॉन शील्ड उस साइड में मिला आपको, तो इधर मिला तो इसको क्या कहा गया, प्रोटोपेरियन है। तो इसको कहते हैं the suture is marginal with cephalic shield. ये जो सेफेलिक शील्ड था या सेफेलॉन शील्ड था उस तरफ मार्जिनल था, इसीलिए इसको हम क्या कहें प्रोटोपेरियन। इसका एग्जाम्पल था एग्नोस्टस। ये एग्नोस्टस जो था अंधा था, क्यों? क्योंकि इसके पास आँख था ही नहीं। आँख क्यों नहीं था भाई? तो आँख इसलिए नहीं था क्योंकि फेशियल सूचर नहीं था, फेशियल सूचर नहीं था इसलिए उस जगह आई डेवलप नहीं कर पाया। नेक्स्ट है हाइपोपेरियन। हाइपोपेरियन के केस में क्या हुआ कि फेशियल सूचर तो हुआ बट ये बहुत ही साइड में हुआ। साइड में किधर, तो ये जो सेफेलॉन शील्ड है उसके साइड में हुआ, तो इसमें डेवलप किया आई बट बहुत स्मॉल हुआ, इस वजह से ये भी क्या हुआ कि ब्लाइंड के कैटेगरी में चल गया। इसका एग्जांपल है माइक्रोडिस्कस। नेक्स्ट है प्रोपेरियन। प्रोपेरियन क्या है, तो प्रोपेरियन के केस में जो फेशियल सूचर है वो आपको ग्लेबला के साइड में मिला, मीन्स बहुत ही दूर मिला सेफेलॉन शील्ड से, तो इसमें आई था और इसका एग्जांपल है फेकॉप्स। नेक्स्ट है ओपिस्टोपेरियन। ओपिस्टोपेरियन क्या है? द सूचर्स, इसमें जो फेशियल सूचर है वो आपको एकदम ग्लेबला से सटा हुआ मिला, इसमें भी आई डेवलप किया था और इसका एग्जांपल है पैराडॉक्साइड। गैनेटोपेरियन जो है, गैनेटोपेरियन, ओपिस्टोपेरियन और प्रोपेरियन का बीच वाला पार्ट है, इसमें आई भी डेवलप किया और ये जो सेंट्रल पोर्शन था फेशियल सूचर जो है वो डेवलप किया, बट सेंटर में, किसके सेंटर में? ओपिस्टोपेरियन और प्रोपेरियन के सेंटर में डेवलप किया। अब क्या है, ये है थॉरेक्स। थॉरेक्स क्या है कि it consist of two to forty two segments, ये दो से बयालीस सेगमेंट से मिलकर बना हुआ होता है। मीन्स इसमें थ्री भी हो सकता है, फोर भी हो सकता है, लाइकवाइज फोर्टी टू तक हो सकते हैं। ये दो पार्ट से मिलकर बना हुआ है, पहला तो एक है एक्सियल पार्ट, दूसरा है लेटरल पार्ट से। ये जो आपको सेगमेंट्स दिख रहे हैं ये हैं मूवेबल सेगमेंट्स, मीन्स ये मूव कर सकते हैं। ईच सेगमेंट जो हैं, जितने भी सेगमेंट है वो वो भी आप देखिएगा डिवाइडेड है तीन पार्ट्स में। जो सेंट्रल पार्ट है वो एक्सियल पार्ट जिसको मीडियन एक्सिस कहते हैं, और जो साइड वाला पार्ट है उसको हम लेटरल पार्ट कहते हैं। The axis and the pleural are separated by longitudinal furrows. जो एक्सिस है और जो प्लूरल है वो एक्सी एक्सियल सॉरी लॉन्गिट्यूडनल फरोज की मदद से डिस्टिंग्विश होता है, डिफ्रेंशिएट होता है। Each pleuron at some distance form and the axis is curved at a point which is known as fulcrum. ये कैसा होता है आपको दिखाता हूँ पिक्चर की मदद से। ये देखिए इस टाइप से, इस टाइप से होता है। तो ये सेंट्रल पार्ट हो गया ऐसा। तो ये एक एक पोर्शन जो है वो एक एक प्लूरोन है। तो प्लूरोन जो है after some distance it is curved, ये मुड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं इस जगह पिक्चर में। यहाँ आपको देखना है, this is, ये मुड़ा हुआ है। तो वही कह रहा है, कह रहा है कि जितने भी प्लूरोन है वो क्या है, मुड़े हुए हैं, ये कर्व्ड हैं। नेक्स्ट है पिजीडियन। पिजीडियन क्या है, तो ये two to twenty nine segment से मिलकर बना हुआ है, मगर ये जो जो सेगमेंट हैं वो आपस में फ्यूज्ड हैं और इमूवेबल हैं, ठीक। It is divided into axis and pleural portions, ये भी एक्सिस और लेटरल पोर्शंस में डिवाइडेड है। Sometimes the pygidium may be smaller than cephalon, कभी कभी जो पिजीडियम है सेफेलॉन से छोटा होता है, उस केस में इसको हेट्रोफाइगस बोलते हैं, और टाइकोपेरिया के केस में आपको ऐसा देखने को मिल जाएगा। कभी कभी पिजीडियन सेफेलॉन के बराबर होता है। इस समय पिजीडियन की मैक्सिमम डेवलपमेंट हुई और मैक्सिमम डेवलपमेंट इतना हो गई कि सेफेलॉन के बराबर का साइज का हो गया।
कब हुआ था ये? तो एग्नोस्टस के केस में हुआ था, इसको आइसोफेगस कहते हैं। नेक्स्ट अब डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं, ये कहाँ कहाँ मिलता है, किस टाइप के एज में मिला है, ठीक। तो trilobites had world wide distribution, इसकी वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन है और ये इंडेक्स फॉसिल्स के कैटेगरी में है, जैसे एग्नोस्टस, फेकॉप्स, कैलेमिन। इंडेक्स फॉसिल क्या होता है? तो इंडेक्स फॉसिल उनको कहते हैं जो कि बहुत ही कम समय के लिए है बट वाइड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ, means large large area distributions but for a small period of times. Wenlock limestones of Silurian age में कैलमिन नामक फॉसिल्स मिलता है। Trilobites ऑफ कैम्ब्रियन एज जो हैं वो आपको मिलेंगे सॉल्ट रेंज पाकिस्तान में, कश्मीर में और स्पीति रीजन में मिलेंगे। कैम्ब्रियन एज का मिलेगा यहाँ आपको Trilobites. कैम्ब्रियन पीरियड में जो Trilobites था वो अपने पीक पीरियड पे था, मीन्स इस समय इनकी पॉपुलेशन वाइज डेवलपमेंट सबसे मैक्सिमम थी अभी तक, मतलब जब से जब तक इन लोग मिले, जैसे कि प्री कैम्ब्रियन टाइम से मिले थे ना, तो कैम्ब्रियन टाइम में जब ये मिले तो उस समय इनकी मैक्सिमम डेवलपमेंट हुई थी। Trilobites of Ordovician age are found in Spiti and Burma. Spiti और बर्मा कहाँ है? तो स्पीति तो पहला आपको मिल जाएगा इंडिया में, या ये रीजन हिमाचल और जम्मू वाले रीजन में स्पीति है। और बर्मा, बर्मा किसको कहा गया? तो म्यांमार जो है उसे ही बर्मा पहले कहा जाता था। नेक्स्ट है other than India. Other than India आपको कहाँ कहाँ मिल जाएगा? तो अदर देन इंडिया आपको मिलेगा यूनाइटेड किंगडम में, ठीक, जर्मनी में, फ्रांस में, रशिया में, और भी बहुत जगह जैसे कि यूनाइटेड स्टेट, कनाडा में, यहाँ ब्रिटिश कोलंबिया है, यहाँ मिलेगा, तो और भी वेरियस जगह पे आपको मिल जाएगा। आशा करता हूँ कि इस Video में आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा, जानने को मिला, को मिला होगा। Thanks for listening and as always God bless you all.